गोली मारो छापनेता इस देश का मंत्री बना हुआ है वो बयान दे रहा है आप उसके बयान को गंभीरता से लह रहे हैं और मुझसे सवाल पूछ रहे हैं नरेंद्र मोदी जी को रात में नीद नहीं आती है उनको सिर्फ एक ही चिंता लगी रहती है कि कैसे केजरिवाल को रोकना है कैसे सिख्षा मॉडल को रोकना है कैसे स्वास्थ को मॉडल को रोकना है एक ऐसी छोटी सोच के प्रधान मंत्री अगर देश में है तो शर्म आती है कि वो किस प्रकार से इस देश को आगे ले जाना चाहते है। पहले कुछ निकला ना आप कुछ निकलेगा। आपका चेहरा जरूर पूरे देश के सामने बेनकाब होगा। ये मैं बीजेपी और नरेंद्र मोडी जी से कहना चाहता हूँ। पंजाब गए, वहाँ हम आदमी पार्टी जीती। प्रचंड बहुमत के साथ हम आदमी पार्टी जीती। दिल्ली और पंजाब जीतने के बाद अरविंद केजरिवाल जी की लोग प्रियता पूरे देश में बढ़ रही है। पूरे देश में केजरिवाल का संदेश, शिक्षा और स्वास्त का मॉडल पहुँच रहा है। पूरे देश में केजरिवाल के नाम पर लोग जुड़ रहे हैं, आम आदमी पार्टी से जुड़ रहे हैं। अभी दो दिन पहले भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाने का एक अभियान उन्होंने शुरू किया। जिसके समर्थन में देश के अलग-अलग हिस्सों के लोग जुड़ रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी के ग्रेह राज्य गुजरात तक में उसमें बड़ा समर्थन हमें मिलना है। और जब केजरीवाल की लोग प्रियता बढ़ रही है। केजरीवाल चुनाओं में जीत रहे हैं। एक के बाद दूसरा स्टेट, दूसरे के बाद तीसरे स्टेट में पहुँच रहे हैं। तो उसका सबसे प्रमुख कारण है दिल्ली का सिक्षा और स्वास्थ का मॉडल। दिल्ली के सिक्षा और स्वास्थ की क्रामती इस बात से परेशान होकर, इस बात से हैरान होकर नरेंद्र मोदी जी को रात में नीद नहीं आती। उनको सिर्फ एक ही चिंता लगी रहती है कि कैसे केजरीवाल को रोकना है कैसे सिख्षा मॉडल को रोकना है कैसे स्वास्थ को मॉडल को रोकना है लेकिन मोदी जी मैं आपको बताना चाहता हूँ ना अब केजरीवाल आपसे रुखने वाले है ना सिक्षा का मॉडल रुखने वाला है और ना ही स्वास्त का मॉडल रुखने वाला है आपने हमारे स्वास्त मंत्री को जिसने मोहला क्लिनिक का मॉडल पूरे दुनिया को दिया जिसने पूरे देश में स्वास्त के छेतर में क्रांती की उसको उठाके जेल में डाल दिया हमारे सिक्षा मंत्री को जेल में डालने की तैयारी है सिक्षा मंत्री को जेल में डालने की तैयारी कैसे हुई कब हुई बहानक क्या लिया जा रहा है सिक्षा और स्वास्त दो ऐसा छेत्र है जहां पर केजरीवाल का मॉडल, दिल्ली का मॉडल पूरे दुनिया और पूरे देश में लोगप्रिया हो रहा है अमेरिका का वो अखबार जो नरेंद्र मोदी जी की सरकार के बारे में छापता है कि करोना के दौरान लाखों लोगों की मिर्ट्य हुई अमेरिका का वो न्यू यूर्क टाइम्स अखबार जो मोदी सरकार की असलियत को पूरे दुनिया के सामने रखता है वही अमेरिका का न्यू यू यूर्क टाइम्स अखबार कल मनीज से सौदिया की फोटो के साथ दिल्ली के सिक्षा मॉडल की चर्चा करता है मनिस स्वादिया के फोटो के साथ दिल्ली के सिख्षा क्रांती की चर्चा करता है केजरीवाल के मॉडल की चर्चा करता है इस बात पर पूरे देश को खुस होना चाहिए पूरा देश इससे खुस है कि आज पूरे दुनिया में मनी सिसोदिया की चर्चा हो रही है पूरे दुनिया में उनके सिक्षाक रांती की चर्चा हो रही है पूरे दुनिया में केजरी वाल मॉडल की सा रहना हो रही है लेकिन शर्म आती है हमारे देश के प्रधान मंत्री की सोच इतने छोटे स्थर की सोच है कि दूसरे दिन ही वो मनीज सिसोदिया के घर पे CBI भेज देते है उनको खुस होना चाहिए था कि मनीज सिसोदिया के सिक्षा मॉडल की चर्चाज पूरी दुनिया में हो रही है लेकिन वो बौखला कर दूसरे दिन CBI का च्छापा डलबा देते है और मसला शराब नीती नहीं है याद रखिएगा मकसद सराब नीती की जाच कराना नहीं है याद रखिएगा किसी को गलत फहिमी हो तो अपने दिमाग से दूर कर लीजिए मकसद एक ही है अर्विंद केजरिवाल की बढ़ती लोगप्रियता को रोकना अगर शराब नीती मसला होता अगर शराब मुद्दा होता तो सबसे पहली जाच गुजरात के अंदर भारती जनता पाटी के जो नेता नकली शराब बनाते हैं जहरीली शराब बनाते हैं सैक्णों लोगों की जान चली जाती है वो जहरीली सराब बनाकर तो जास तो उनके खिलाफ होनी चाहिए थी जास की सुरुवात तो उनके खिलाफ होनी चाहिए थी उनके खिलाफ कोई E.D. कोई C.B.I. किसी एजनसी ने कोई जास की तो इसलिए शराब मुद्दा नहीं है मुद्दा है अर्विंद केजरिवाल की मॉडल को सिक्षा के स्वास्त के मॉडल को रोकना दिल्ली के मॉडल को रोकना लेकिन मैं मोदी जी आपसे बहुत साफ तोर पर कहना चाहता हूं अपनी छोटी सोच से बाहर आईए बड़े मन से काम कीजिए अब केजरिवाल आपसे रुकने वाले नहीं है दिल्ली का सिक्षा मॉडल आपसे रुकने वाला नहीं है, स्वास्त का मॉडल रुकने वाला नहीं है पहले भी आपने सैक्णों प्रयास किये हैं भी कर लीजिए पहले भी आपने मुख्यमंत्री के दफ्तर पे CBI का छापा मारा है क्या निकला अस तक कुछ नहीं निकला मनीश सी सोधिया पे CBI का छापा मार चुके हैं क्या निकला कुछ नहीं निकला हमारे 40-40 विधातों को पकड़ के जेल में डाला कुछ क्या निकला कु CBIED, CBIED इन एजंसियों को दिल्ली पुलिस इनको आपने मजाग बना रखा है कराइए जाँच और हम तो स्वागत करते हैं आप जाँच कराइए जितनी जाँच करा सकते हैं ना पहले कुछ निकला ना आप कुछ निकलेगा आपका चेहरा जरूर पूरे देश के सामने बेनकाब होगा ये मैं BJP और नरेंदर मोदी जी से कहना चाहता हूँ मुझे इतनी बात कहनी थी आपका कोई प्रस्म हो तो आप पूसकते हैं संज्जर जी मरीजी की यहाँ पीजिए CBI के रेट पढ़ा है इन सारी बातों पर एक हजार बार जवाब दे चुके हैं इन सारी बातों का जवाब मनिस्स सौदिया जी दे चुके है पूरी पार्टी दे चुकी है मैं आपसे पूस्तो रहा हूँ अगर शराब मुद्दा है तो गुजरात में जाच क्यों नहीं होनी चाहिए जहां पर जहरीली सराब से बीजेपी नेताओं ने एक जिला पंचायत का सदस से पकड़ा गया था भाजपा का जिसके घर में जहरीली शराब नकली सराब बन रही थी जल जीवन मिशन का हजारो करोन का भ्रस्टाचार हमने खोला था उत्तरप्रदेश के अंदर कुछ हुआ 42,000 करोन का डीएचेफिल ने घोटाला कर रखा है 29 करोन रुपे चंदा दिया है बीजेपी को उसने कुछ हुआ मैं आपको फिर दोहरा रहा हूँ मकसद इनका बहुत साफ है अर्विंद केजरिवाल की बढ़ती लोगप्रियता को रोकना मकसद इनका बहुत साफ है सिक्षा और स्वास्त का जो मॉडल आज पूरे देश में लोगप्रिय हो रहा है पूरी दुनिया में लोगप्रिय हो रहा है उसको बदनाम करना वो उसमें काम्याब उनको मिलेगी नहीं इसी मामले में विजिलेंस इंक्वाइरी भी हुई थी सर ग्यारा अधिकारियों के खिलाफ कारवाई हुई थी जी उसके बारे में पार्टी फैसला लेगी क्या करना है कैसे हम इस पर अपना जवाब देंगे इसी मामले में विजिलेंस इंक्वाइरी भी हुई थी और ग्यारा अधिकारियों के खिलाफ कारवाई हुई मैं तो आपको याद दिला रहा हूँ ऐसे ही चीख-चीख के सारे उस समय भी चिलाते थे जब CBI पहुँची थी मनिस्सी सौधिया के गर अरे बहुत बड़ा घोटाला पकड़ने आये हैं कुछ निकला कुछ नहीं निकला 40-40 विधाकों को जब भी गरिफ्तार किया इतनी ही गंभीरता के साथ इतनी ही चिलाहट के साथ इतना ही चीख-चीख के उस समय भी भाजपाई चिलाते थे इस पे ये निकल गया उस पे वो निकल गया इस पे ये पकड़ा गया उस पे राजेंदर कुमार के कमपनिया पकड चार सो फाइलों की जाज करा है दिल्ली सरकार की बाद में कह दिया कुछ ही नहीं निकला तो मैं आपको बता रहा हूं दिल्ली का सिच्छा और स्वास्त का मॉडल पूरी दुनिया में देश में लोगप्रिय हो रहा है उसको ही बदनाम करना है उसको ही रोकना है एक ऐसी सोच के प्रधान मंत्री अगर देश में हैं तो शर्म आती है कि वो किस प्रकार से इस देश को आगे ले जाना चाहते हैं कैसे वो इस देश को आगे बढ़ाएंगे जिस देश के प्रधान मंत्री की सोच इतनी छोटी हो कि सिच्छा और स्वास्त पे काम ना करने दे अब ब अच्छी कारवाई हुए है। कर दी तो कांग्रेसियों का अगर ये दोरा नजरिया है तो वो अपना हो जाने है। एक ही सवाल आपसे पूछा कि अगर वास्तों में शराब मुद्दा है तो जहरीली सराब से जिस गुजरात में सो लोग से जादा मारे गए वहाँ पर किसकी एडी और सीबियाई की जाच होई अब तक बताईए मुझे। कौन सा बीजेपी का नेता पकड़ा गया बताईए मुझे। बीजेपी एडी और सीबियाई जब इनके खिलाब कारवाई करनी होती है तो बीजेपी के खिलाब वो बिलकुल पंगू हो जाती है। नहीं नहीं हमें तो कुछ नहीं करना। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ यह बाप। और क्या अकेले यह पहला मामला है। मैंने आपको गिनात हो दिया कि कितनी बार इन लोगों ने कब EDCBI दिल्ली पुलिस अरे बही यह इस प्रकार से काम करते हैं सोमनाद भारती का कुट्टा पकरने 40 दिल्ली पुलिस वाले गये थे। कह रहे थे उसकी जबडे की जाच करनी है। आप बताइए ऐसे लोग हैं यह इस तरह से काम करते हैं। तो मनुष तिवारी बगएर जाच के बैजल जी को क्यों क्लीन चिट दे रहे हैं भाई। उनकी क्या साथ गाठ है। तो यह तो दोहरा रविया है। एक तरफ भाजपा कहती है जाच हो जाने दीजिए क्या फरक पता है। दूसरी तरफ कहती है ने ने उनकी जाच नहीं होनी चाहिए। तो किसको किसको हिस्सा मिला है। जाच होने दीजिए। यह कौन सा दोरा रविया है एक तरब तो कहते हो गर्दन दबादो फासी पे चढ़ा दो उल्टा लटका दो अगर दूसरी तरब कहते हो कि क्यों जाच होनी चाहिए अनुराग ठाकुर इस देश के मंत्री बने है यही सबसे बड़ी अफसोस की बात है गोली मारो छाप निता इस देश का मंत्री बना हुआ है वो बयान दे रहा है आप उसके बयान को गमईड़ता से ले रहे और मुझसे सवाल पूछ रहें वो सब गोली मारो छाप निता हैं उनकी बातों को मैं गमईड़ता से नहीं लेता